Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज हम बात करेंगे नीड्स ऑफ safety के बारे में। safety की ज़रूरत क्यों पड़ी, इसके बारे में हम बात करेंगे। पहले क्या होता था, जब भी किसी फैक्ट्री में, इंडस्ट्री में कहीं भी वर्क चलता था तो वहाँ पे एक्सीडेंट्स की जो काउंटिंग होती थी, मतलब एक्सीडेंट्स जो थे वो बहुत ज़्यादा होते थे, ठीक है। कुछ ऐसा भी होता था कि कुछ एक्सीडेंट्स में लोगों की जान भी चली जाती थी। फिर क्या होता था, उनकी फैमिली को भी प्रॉब्लम होती थी। तो इस वजह से क्या हो रहा था, एक्सीडेंट्स भी इंक्रीज़ हो रहे थे और होने वाले डेथ्स भी इंक्रीज़ हो रही थी, ठीक है। तो फिर देखा गया, जब चेक किया गया कि हर साल कितने एक्सीडेंट्स की वजह से ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, ठीक है। अब एक्सीडेंट्स होने से जो डेथ्स हो जाती हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, क्योंकि वो जो इंसान है उसकी फैमिली को भी हमें क्या देना होता है, जिस कंपनी में वो काम कर रहा है उसको उनके लिए पैसा भी देना होता है। तो इससे क्या है, थोड़ा सा इकोनॉमिक जो है कंपनी की इकोनॉमी है उस पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें, इंसान तो जाता ही है, साथ में इकोनॉमी भी इफ़ेक्ट होती है इससे। तो क्या किया गया कि जब देखा गया तब इसको ऑब्ज़र्व किया गया कि हम ये होने वाले एक्सीडेंट्स किस तरीके से रोक सकते हैं, ठीक है। तो जब ये देखा गया उसके बाद ये लीगली हो गया कि हर कंपनी में एक ऑक्यूपेशनल हेल्थ मैनेजमेंट होना चाहिए, ठीक है। safety पूरी अच्छे से रखनी चाहिए, जहाँ भी कोई भी हैज़ार्ड हो तो उसको कैसे हमें रिमूव करना है वहाँ से, उनके बारे में सब कुछ इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए और जो भी हम safety रख रहे हैं वो वेल मेंटेन्ड होनी चाहिए। तो तब ये सारे रूल्स आए नीड फॉर safety, तब हमने देखा कि हमें सच में safety की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, जिसकी वजह से हम अपने वर्क प्लेस पे होने वाले एक्सीडेंट्स को कम से कम रख सकें। उसके बाद जब हमने देखा तो फिर पता लगाया कि हमें क्या-क्या ज़रूरी है। तो प्रोटेक्शन हमें रखना होता है, ठीक है। स्टेबिलिटी, पेन, पेन जो है मतलब होने वाले जो काम करने से जो भी दिक्कतें आ रही हैं उनको, ठीक है। रूटीन और ऑर्डर भी हमें फेस करना है, देखना है कि हमें क्या रोज़ इम्प्लीमेंट करना है, क्या-क्या हम अच्छे से अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। और हमें कोशिश करना है कि हम सिक्योर रहें अपनी इंडस्ट्री या वर्क प्लेस को लेके, हेल्थ को लेके, employment को लेके, एम्प्लॉय को लेके। safety की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है वर्क प्लेस पे, इसलिए हमें इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि जब हम safety रखेंगे तो हम एक्सीडेंट्स रोक सकते हैं, एक्सीडेंट्स रुक जाएंगे तो हमारी वर्क प्लेस सेफ रहेगी और एक्सीडेंट लेवल गिरेगा, है ना। तो एक्सीडेंट कम से कम होंगे तो हमारी जो इंडस्ट्री है वो अच्छे प्लेटफॉर्म पे पहुंच सकेगी, प्रॉफिट गेन कर सकेगी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है।
तो सबसे पहले safety के थ्री क्वेश्चन हैं, वाई, हु, हाउ. ठीक है, तो वाई हमें क्यों सेफ रह safety रखनी चाहिए? तो ये पता ही है, वर्क प्लेस पे safety रखना लीगल है, लीगली है और मोरली इसकी यही वैल्यू है कि हम फाइनेंशियल लॉस से बच सकते हैं, एक्सीडेंट होने से बच सकते हैं, पीपल लॉस से भी बच सकते हैं। ठीक है, हु कौन करेगा ये safety? वैसे तो हर पर्सन को अपने एरिया को सेफ रखने की ज़रूरत है। टेक्निकली अगर देखा जाए तो हर बंदे को पता होना चाहिए कि जहाँ भी वो काम कर रहा है वहाँ किस किस तरीके के हज़ार्ड हो सकते हैं और वो किस तरीके से खुद को सेफ़ रख सकता है, अपने वर्क प्लेस को सेफ़ रख सकता है। क्योंकि ये तो है, ये तो तय है कि safety डिपार्टमेंट ही चेक करेगा कि कैसे क्या safety रखनी है, पर जब तक वहाँ के लोग इसे इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, वो अपने रेगुलर इसे अप्लाई नहीं करेंगे, तो ये सारी चीज़ें करना इम्पॉसिबल है। तो इसीलिए क्या करना होगा कि जो पर्सन है, जो भी वर्क प्लेस पे हैं, उनको अपने एरिया को सेफ़ रखना है, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। safety डिपार्टमेंट की तो रहती ही है, पर जो भी वहाँ वर्क करे उनकी भी रहती है, क्योंकि safety डिपार्टमेंट हर किसी के लिए safety नहीं रख पाएगा ना कि ये बंदा काम कर रहा है तो वो खड़े होके बोले कि नहीं नहीं ऐसे। उसे इतना ट्रेंड करना पड़ेगा पहले कि वो अपनी safety खुद से रख सके, उसे सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज हो, जो भी वो वर्क कर रहा है उसे पता हो कि इसमें क्या क्या हैज़ार्ड है और मैं कैसे सेफ़ रह सकता हूँ। सबसे बड़ा जो सेफ़ रहने का हथियार है वो है PPE, protection, body protection, personal protective equipment. सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है ये आपकी बॉडी को, आपको हर एक्सीडेंट से बचाने के लिए।
अब क्वेश्चन आया हाउ, हम कैसे उसको प्रोटेक्ट मतलब safety अपने वर्क प्लेस पे रख सकते हैं। तो इसमें क्या है, जो भी आपके लॉज बने हैं, रेगुलेशंस बने हैं, स्टैंडर्ड्स बने हैं, जो भी आपकी इंडस्ट्री को लेके जो भी एसओपी है वो सारी आपको इसमें अप्लाई करनी होंगी, उसके बाद ही आप यहाँ के एक्सीडेंट्स रोक सकते हैं। क्योंकि हर वर्क को लेके एक ना एक स्टेप बने होते हैं, safety प्रिकॉशंस बने होते हैं, safety मेजर्स बने होते हैं, जिनको आप फॉलो करके अपनी वर्क प्लेस को सेफ़ रख सकते हैं। ठीक है, तो safety जो है हर वर्क प्लेस पर रखना लीगली है। इससे क्या क्या चीज़ें आपको बेनिफिट हो सकती हैं? देखिए, आपकी इकोनॉमी जो है वो भी इससे वेल इंक्रीज हो सकती है और आपके होने वाले जो पीपल हार्म हो रहे हैं वो सारी चीज़ें भी आप सेव कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये सारी चीज़ें होना सच में एक लॉस की बात है कि एक्सीडेंट्स होने की वजह से सिर्फ किस लिए कि हमने safety मेंटेन नहीं रखी। तो अगर safety मेंटेन रखने से हमारे ये सारे प्रॉफिट हमें मिल रहे हैं तो हमें safety रखना बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है, आप बहुत ही आसानी से ये सब कर सकते हैं। सारे वर्क प्लेस पे जितने भी लोग हैं उनको बस ये करना है, उनको करेक्ट इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने हैं। कोई भी अनसेफ एक्ट, अनसेफ कंडीशन अगर बन रही है तो तुरंत रिपोर्ट करें। कोई भी ऐसा एक्सीडेंट हुआ है फायर से रिलेटेड, safety से रिलेटेड, तो ठीक इक्विपमेंट का वहाँ यूज़ करें। ऐसा ना हो आप उस जगह पर कोई गलती इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, जो भी आप काम करें अपने वर्क प्लेस पे, उस जो भी यूज़ कर रहे हैं, टूल्स जितने भी यूज़ कर रहे हैं, वो जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वो ठीक हो। ऐसा ना हो कोई और सामान आपको यूज़ करना तो कोई और सामान आप यूज़ कर गए। ठीक है, पीपीज़ प्रॉपर पहने। ठीक है, जो भी काम कर रहे हैं उसे बिल्कुल अटेंशन के साथ करें और बाकी जो भी आपकी हेल्थ एंड safety से रिलेटेड जो भी चीज़ें उनके बारे में पूरी नॉलेज होनी चाहिए। सबसे पहला काम, आप वेल ट्रेंड होने चाहिए। अपने यहाँ के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं सबको वेल ट्रेनिंग आपको देनी चाहिए, जिससे कि लैक ऑफ ट्रेनिंग की वजह से कोई एक्सीडेंट ना हो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये कुछ पॉइंट्स जो हैं, इनको अगर आप फॉलो करते हैं तो भी आप अपने वर्क प्लेस को सेफ़ रख सकते हैं। अगर कोई भी इंजरी हो रही है तो फर्स्ट एड वहाँ अवेलेबल होना चाहिए, फर्स्ट एड रूम अवेलेबल होना चाहिए, जिससे आप उसको फर्स्ट एड दे सकें। कोई भी इंजरी हुई है तुरंत आप उसे रिपोर्ट करें। ऐसी सारी चीज़ें आप अगर करते हैं अपने वर्क प्लेस पर और ख़ुद भी ध्यान रखते हैं safety का, तो आप अपने वर्क प्लेस को सेफ़ रख सकते हैं। ठीक है, तो ये मैंने आज आपको बताया नीड्स ऑफ safety. Safety की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, कब पड़ी, कैसे पड़ी, इसके बारे में आपको बताया, कैसे हम safety रख सकते हैं, कौन इसे रख सकता है और कैसे रख सकता है, क्यों रखनी है हमें safety, ये सारी चीज़ों के बारे में मैंने बताया। So thank you.